नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में yes bank स्टॉक को डिस्कस करेंगे। Yes bank में एक जो बड़ा इंपॉर्टेंट डेट है वो है ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल। इसी दिन इस स्टॉक के Q4 के नंबर्स डिक्लेयर होने वाले हैं और Q4 के नंबर्स से पहले एज you know कि इस स्टॉक में जो बोर्ड है वो चाह रही है एक नया प्रमोटर और उस प्रमोटरशिप के कारण एक बड़ी होल्डिंग जो है वो सेल होते दिख सकती है और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो सेल कौन करेगा, एसबीआई। एसबीआई लगभग 24% ऑन करती है तो उसके होल्डिंग्स घटते हुए दिखेंगे। आज 5% की तेजी और अगर नीचे जाएंगे तो कुछ चीजें आपको देखने को मिलेंगी। पहली जो बड़ी खबर वो लगभग 284.21 करोड़ जो है टैक्स रिफंड के रूप में कंपनी को मिला है, जो कि एक बड़ी खबर रही। दूसरी खबर रही 120, अ, लगभग 128 करोड़ शेयर यहां देखेंगे अलॉट करे गए, किसको, सी ए बास्क्यू को। The share was allotted through preferential allotment के थ्रू। यहां देखेंगे yes bank ने 128 करोड़ शेयर जो है 2 रुपीज के फेस वैल्यू से सी ए बास्क्यू को जो है दे दिया है। The allocation was pursuant to इतना billion warrant allocated to eighteen for the, तो ये एक बड़ी खबर रही है। इसके अलावे जो दूसरी बड़ी खबर मुझे दिख रही है वो इसके पोटेंशियल स्टेक सेल को लेकर के दिख रहा है। यहां आप देखेंगे तो जापानीज कुछ निवेशक जो है वो स्टेक बाइंग कर सकता है yes bank के अंदर। यहां देखेंगे Yes Bank looks to bring new investor, Yes Bank in talk with international investor. और ये जो सुमितो मिस्टाउ बैंकिंग कॉर्पोरेशन है, जो मीटू, अ, मित्सुबिशी यूएफजी है या इमिरेट्स हैं, ये सभी जापानीज निवेशक हैं। Bid likely to acquire major stake in Yes Bank, transaction में लीड टू स्टेट बैंक के जो होल्डिंग्स हैं वो एग्जिट होते हुए दिख सकता है। आगे मैं इस स्टॉक के अगर आज के वॉल्यूम देखूं, आज तो पूरे बाजार में ही एक तेजी रहा और इस स्टॉक में लगभग लगभग 32 करोड़ के आसपास के वॉल्यूम रहे हैं। इस समय ऐसा नहीं है कि स्टॉक टेक्निकल, अ, स्ट्रांग हो चुका है, लेकिन वीक भी नहीं है। ये एक ट्रेंड लाइन है और ये ट्रेंड लाइन स्ट्रांगली रिस्पेक्ट होते दिख रहा है। एक बार 26 को ब्रेकआउट करे तो 28 टू 34 और 50 प्लस तक के लेवल्स एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। और मुझे लगता है कि Q4 के नंबर्स के साथ-साथ एक नए प्रमोटर के न्यूज भी आपको आते दिख सकते हैं।